हेलो फ्रेंज आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे MS Excel में फॉर्मूला का यूज क्या है फॉर्मूला क्या होते हैं और उनको यूज हम कैसे करते हैं तो चले दोस्तों नमस्कार मैं और जिनीश मिस्रा और वीडियो में आज तक जरूर बने रहेगे जिससे आपको सा काम में कहां और सेटे हैं बड़े से बड़े काम को हम बहुत ज्यादा ताइम जिसकाम को मैंनुली करने में लगेगा उस काम को हम फॉर्मूला के यूज करके फटाफट सेटे हैं ऑब आपको बताते हैं जैसे मालीजे की एक छोटी सी बात में natomiast और把 तोटल मार्क निकालना है और इस सब्जेक्ट मिला के टॉटल माख सदर्दम नीकालना है अब एवरेज निकालना हैeldky आपको division निकालना है, grade निकालना है, तो अगर ये काम आप manually करते हैं, तो सोचिए कि एक बच्चे के निकालने में, एक student के result निकालने में, अगर आपको एक मिनट का भी शमय लगता है, तो दस अजार student का अगर आप result निकालते हैं, तो आपको पता नहीं कितने सारे दिन लग जाएंगे, हां, MSXL आपको इसी काम को करने के लिए formula के features देता है, ऐसे ही बहुत सारे काम करने के लिए, जिसमें आपको एक student का result निकालना है, जो भी time आपको लग जाए, एक मिनट, 30 सेकेंड, 40 सेकेंड, और बाकी के जो आपके बच्चे हुए 9999 इस्ट्वेंट्स हैं, उनका MSXL खुद निकालेगा, सिल्फ निकालेगा, आपको थोड़ा से उसको बताना पड़ेगा, बस, तो जो काम आप कई घंटों में करने वाले थे, एक्सल में वही काम आप सेकेंडों में कर सकते हैं, किस का उस करके, formula का, तो चले दोस्तों, बड़ा इंटेस्टेड है, बड़े कमाल की चीज़े हैं, हम आज पढ़ने जा रहे हैं, कवर करने जा रहे हैं, चुकि आज स्टार्ट कर रहे हैं, इसलिए आज हम आपको basic चीज़े बताएंगे, एक्सल में basic formula का यूज हम कैसे करते हैं, जिनका यूज हम daily life में कर सकते हैं, ठीक है, प्लस, माइनस, multiply, divide, यह चीज़े सीखेंगे, इसके बाद हम advanced level की यह सारे formula हम पढ़ते जाएंगे, इस video को skip मत कीज़ेगा, last तक बने रहे हैं, जिससे आपको भी सारी समझ में हैं, और आप अपने data entry के work को कई घंटों काम मिंटों में कर पाएं, तो दोस्तों सबसे पहले हम excel open करेंगे, यह यह हमारा MS Excel open है, और हमारे पास यहाँ पर आप देख सकते हैं, कुछ record हैं पर मैंने तयार करके कुछ data type करके रखा है, और आप भी पहले कुछ data तयार कर लिजेगे, इसकी बाद हम इसमें सीखते है step by step की formula कैसे हम यूज़ करेंगे, तो सबसे पहले तो आपको formula type करने प्रोडक्टी लिस्ट है यहाँ पर और यह उनकी अप्रेल, मई, जून इस तरीके से sales है, थ्री मंद की और हमें आप पर total sales निकालना है, ठीक है, यह हमारे पास जो product है, यहाँ पर देख रहे हैं, आप इनके कुछ यहाँ पर सबके product जो है, यहाँ पर sales लिखा हुआ है, कि लेप्टाप लेन्बो का प्रेल में क्या sales है, मई में क्या है, और जून में का है, लेकिन यहाँ पर total हमारे पास नहीं है, और हमें यह काम total निकालना है, यह सारे product हैं, और यह सारे product हमें आप total निकालना है, क्रम से, अब चलिए दोस्तों कमाल की चीजिए मैं इसमें देख सबसे आसान ट्रिक कि हम इसको कैसे जोडेंगे तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपके पूरे डेटा को सेलेक्टर लेना है जितना टोटल चाहिए उसको आपको क्या करना इस तरीके से पूरा आप सेलेक्टर सकते हैं इस तरीके से ठीक है और सेलेक्टरने के बाद आप एक सेलेक्टा सेलेक्टर लिया है ठीक है ये हमारा पूरा रिकार्ड है और नियुक्त को चाहिए हमने इस तरह की इसको अभी चाहिए है और इसके बाद आपको सिंपली आपका यह home और हो मिनू में आप राइट साइड में यहां देखिए यह आपको मिलता आटो सम्का दोस्तों बड़े कमाल का आप्षन मिलता आटो सम्का ठीक है और यहां हमें आटो सम्के सिंपली क्लिक करना है देखे हमने जैसे क्लिक किया और आप यह देखिए यहां पर टोटल यहां पर सारी सबी से टोटल करके हमें दे दिया पूरे डिटा ठीक तो यह तो रहा आटो सम्का थोड़ा सम्क फॉर्ण साइज बढ़ा करते जिससे आपको प्रापर दिखा पाए य नहीं है हम आटो सम्के कर सकते हैं यह तो पहला तरीका रहा दूसरा तरीका देखिए हम यहां पर आपको बताते हैं इसको हम बापिस डिलेट करते हैं और हम आपको दूसरा तरीका दिखाते हैं अगर आपको फार्मूला के यूज करके करना है तो कैसे करेंगे तो दोस्तो होगा is equal to मैं यहाँ पर इस तरीके से is equal to press किया ठीक इसके बाद आपको without space आपको function का नाम type करना है जोडने के लिए some function का यूज़ किया जाता है some function तो मैंने type के equal और इसके बाद some type किया without space अब इसके बाद आपको bracket देना है लगाना इस अब इसके बाद हमें जितना data हमें plus करना है हम उसको क्या करेंगी से लेक्टर लेंगे मैंने यहां से और यहां तक मुझे जोड़ना है तो मैंने इन तीनों को इस तरीके से से इसको बोलते है रेंज यह है सेल की रेंज सीटू से इटू मतलब यह जो बैलो हमारे है यहां से c2 से ले करके और यह e2 तक की value यहां पर दे रहा है में ठीक है अब इसको हम simply bracket को बंद कर देंगे और keyboard से इंडर के प्रेस कर देंगे दोस्तों तो यह देखिए यहां पर यह total होका आचुका है आपके पास तो यह आपने देखा some function क्यों इस कैसे करेंगे हम repeat करते हैं सबसे पहले आपको equal type करना है इसके बाद some function type करना है sum इसके बाद आपको bracket के अंदर range देना है कि हमें कहां से कहां तक जोड़ना है यहां पर आपको जितना area होगा पूरा area select कर सकते हैं जितनी संख्याओं को आपको जोड़ना होगा ठीक तो दोस्तों देखा आपने कि हम कै इसे प्लस करेंगे इंटर की प्रेस करेंगे इस तरीके से आपको जूड़ जाएगा अब क्या हमें सभी में ऐसा यूज करना है बिलकुल नहीं दोस्तों आपको पिछले वीडियो में बताया था आटो फिल का यूज कैसे करते हैं तो हमने यहां पर एक सिल का मैंने एक प् आपको यह अभी आपको पॉइंटर ऐसे दिख रहा है आप थोड़ा से इसको उपल ले जाएंगे यह देखें डॉट पर यह ऐसे हो जाता इस तरीके से डार्क प्लस हो गया है अब यहां से आपको माउस के लेफ्ट बटन को प्रेस करके रखना है छोड़ना नहीं है माउ दोस्तों आपके देखा कि हम सम्फंक्शन के यूज कैसे करते हैं और सम्फंक्शन का यूज क्या है ठीक है अब हम देखिए यह तो हमारा स्व हो गया अगर हमें माली जै कोई दो से ले और हम इतना लंबा चोड़ा काम नहीं करना चाहते हैं तो हम आपको एक तरीका और ब है और यहां पर एक लाग 20 जर्म मुझे इसको दोनों को प्लस करना है तो मैं से मैंनोली टाइप भी कर सकता हूं और डारेक्ट में यहां पर क्लिक कर सकता हूं जैसे मुझे इस संख्या को और इस संख्या को जोड़ रहा है सम्में तो यह पूरा रेंज ले लेता है ठीक आ सेल को सेलेक्ट करेंगे इस तरीके से एक्टिव करेंगे इसके बाद कीवोड से प्लस टाइप करेंगे और दूसरे सेल पर भी क्लिक करेंगे इस तरीके से और यह देखिए हमारा सी टू प्लस एटू राइट और सिंपल इंटर की प्रेस करेंगे और यह देखिए आपके ह दोस्तों हम यह तो हमारा प्लस करने का था अब मगर हम आपर माइनस करना है तो देखें सिंपली माइनस कैसे करें बड़ा सिंपल है दोस्तों वह तरीका सबसे पहले हमें क्वाल प्रेस करें के की वोड से इसके बाद हमें जैसे माई में जून की जून को माइनस करने माई की को कि जो सेल है हमारी इसमें जून की सेल को माइनस करना है हम कैसे करेंगे तो सब सेपहले एक्वल कि किया इसके बाद सिंप इस सेल में माइनस करना है मुझे मैं की यह जो सेल है इसको माइनस करना है यह से ठीक है तो मैंने यहाँ पर सिंपल डी टू सेलेक्ट यहाँ इसके बाद आपको माइनस लगाना है और इसके बाद आपको यहाँ आप देख सकते हैं क्लिक करना सिंपल यह ठीक है तो मैंने यहाँ पर दिया कि मुझे इस सेल यान यह करना है राइट यह देटो की किया समझ में आरा है आपको इधर से डी और इधर से टू को करेंगे यह देकर सही है गलत इसको डिलेट करते हैं और कोई छोटी वेलू हम टाइप करते हैं एक्वल टाइप किया मुझे माली जिए 20 में माइनस करना है फाइप को तो मैंने आप टाइप का सिंपल एकवल 20 माइनस 5 और इंटर की प्रेस करेंगे तो यह देखिए आप 15 आ चुका है अब संदुष्टी हुई आपको यह बिल्गुल सही रिपोर्ट देता है तो इस तरीके से हम प्लस माइनस कर सकते हैं अब देखते हैं अगर हमें म मुझे यहां पर इसकी क्वांटिटी रेट को मल्टिप्लाई करना है माउंट निकालने के लिए मतलब हम यहां टोटल माउंट अगर चाहिए तो कैसे निकलेगा जैसे लैप्टाप प्लेन वो की 20 प्रोडक्ट सेल हुए है एक का रेट है एक लाग 20 रुपे तो यहां करेंगे थोड़े सेल को बढ़ा करते हैं जिससे आपको प्रॉपर समझ में आए फॉंट साइज यहां से बढ़ा लेते हैं ठीक है सबसे पहले हम एकवल टाइप करेंगे इस तरीके से और इसके बाद हमें मल्टिप्लाई करना है 20 को मैंने इस सेल के अड्रेस क्लिक किया य देखे मैंने जे टू में के टू को मल्टिप्लाई किया मतलब इसमें इसको मल्टिप्लाई किया क्वाडिटी में रेट को मल्टिप्लाई किया और जैसे आप इंटर की प्रेस करेंगे यह देखे आपके सामने रिजल्ट ठीक चलिए इसको दूसरे को देखते हैं एक बार सबसे पहले एकवल टाइप करना है ठीक है इसके बाद आपको के करना है थोड़ी से में बढ़ा करते हैं से में हम सब यृत से थोड़ा-्दक कर ले एं तरीके से करेंगे देखिए हाँ पर ही टोटल आ चुका है अब चलिए हम देखते हैं इसको संतोष्टी के लिए कि हमने सही काम कर रहा है हमारा सिस्टम या गलत काम कर रहा है इसको हम डिलेट करते हैं कुछ छूटी वैल्यू देखते हैं अपने शम में किया था तो आपको यहां पर यहां यहां पर क्लिक करना है और यहां डाट पर जाना यह डाट यह जैसे डार्क प्लस हुआ left button mouse के press करके आपको simply drag करना है तो यह देखे हमने यहां तक drag किया और यह हमारा secondo में पूरा multiply करके दे दिया दोस्तों है न कमाल की चीज यह तो हम देखते हैं इस तरीके से किस तरीके से multiply करते है ठीक है अब हम next देखते हैं जैसे हमें divide करना है अगर तो divide करना भी same बड़ा simple है आपको कुछ नहीं करना है divide करना है तो बस यह multiply का यहां से आप symbol हटाईए और यहां पर लगाई divide यह देखिए बड़ा simple है दोस्तों ना जहां हमने multiply लगाया था अभी थोड़ी दिर पहले हमने multiply लगाया था इसको हमने हटाया इसके जिगह किए divide और जैसे हम इंडर करेंगे तो यह देखे हमारे है divide इस तरीके से रिपोट आ रही है चले हम कोई छोटा सा डेटा टाइप करते हाँ पर जैसे मुझे माली जे कि 50 को divide करना है फाइब से हम कैसे करेंगे simply equal type करेंगे यहां टाइप करेंगे 50 यहां करेंगे divide और किस से करना फाइब से और इंडर की प्रेस करना है यह देखे आप टेन आ गया ठीक इस तरीके से आप दिवाइड कर सकते हैं रइट है बड़ा सिंपल दोस्तों बाकि अगर हमें फंक्शन की यूज करना है तो फंक्शन की उच्छ करके भी कर सकते हैं चले देखते हैं मल्टिप्लाइ के लिए क्या function यूज करते है ठीक है तो multiply के लिए आपको function की उच्छ करना क्या है प्रोड़क्ट देखिए कैसे सबसे पहले प्रिस्ष करना है इसके बाद फंक्षन टाइप करना P R O D U C P बढ़ इस फंक्षन का यूज मल्टिप्लाइब करने के लिए किया जाता है किसके लिए प्रोड़क्ट इसके बाद आपको लगा ना ब्रेकेट और इसके बाद इसके अंदर आपको वही कंडिशन है आपकी नंबर वन ठीक पहली संख्या किसमें कॉमा लगाना है और कौन सी संख्या को मल्टिप्लाई करना है और इस तरीके से ब्रेकेट को क्लोज कर देना है बड़ा सिम्पल है फ्रेंट्स जे टू कॉमा के ट बाकी का में चाहिए तो हम सिम्पल इसको इस तरीके से पॉइंटर रखेंगे और इसे ड्रेक करेंगे दोस्तों यह देखिए हमने निकाल लिया पूरा ठीक तो इस तरीके से आप मल्टिप्लाई करने के लिए प्रोड़क्ट फंक्शन का यूज कर सकते हैं राइट तो दो दिवाइट के कि लिए कोई फंक्शन क्या होता है मोड एप अब इसको कैसे उसकेरें मौड टाइप कर THE करेंगे त्ऌरेंगे और इसके बाद हमें कौन शी संख्या को divided माई दूसी संख्या से हमें डिवाइट करना ठीक है अब बंद करेंगे इंडर करेंगे यहां हमें रिजल्ट मिल जाएगा फ्रेंड्स तो आपने देखा किस तरीके से निकालेंगे मोड फंक्शन की उसकरके तो दोस्तों आपने आज की इस वीडियो में बैसिक फंक्शन का यूज सीखा कि हम कैस यूज आपको इसमें दो तीन का ध्यान रखना है पहले चीज आपको फंक्शन काने से पहले है एककल को प्रेस करना है इसे को का शिंबल लागाना है दूसरी चीज आपको स्पेस देना है आपको सिम्पली सिल का ड्रेस देना है ब्रैकेट के अंदर इंडर के प्रेस करना आपका रिगल्ट आपके शामने होगा दोस्तों आज की वीडियो में आपको बैसिक फर्मुला के उच बिता है और एडवांस जितनी फर्मुला से आपको स्टेप बाइस्टेप डेली हम आप फर्मुला के साथ मिलेंगे तो चलिए नमस्कार दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स फर वाचिंग